अपनी Tata Nexon best selling compact SUVs में से एक है और यहाँ पे अपने को सेफ्टी से भी बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज नहीं करना पड़ता। अब हेलोजन को बिल्कुल बाय बाय हो गया है और यहाँ पे पूरा एलईडी सेटअप अपने को मिल जाता है। मतलब यार शार्क फिन एंटीना जैसे फीचर अपने को सेकंड बेस वेरिएंट में दे रही है कंपनी, पहले से कुशन और कंफर्ट बहुत बढ़िया हो गया है। तो ऐसा कुछ welcome करता है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, बहुत कंफर्टेबल सीट्स है इसके रियर की। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं nitin ghule और सामने आप देख रहे हैं tata nexon का प्योर वेरियंट। अब ये जो है अपने लाइनअप का सेकंड बेस वेरिएंट है, पेट्रोल इंजन के साथ में है और डीजल में अगर देखें तो प्योर वेरिएंट उसका बेस वेरिएंट कहलाता है, लेकिन यहाँ पे पेट्रोल वेरिएंट में अपने को सेकंड बेस मिल जाता है। इसके नीचे अपने को स्मार्ट मिल जाता है और उसके ऊपर तो यार बहुत सारे वेरिएंट्स मिल जाते हैं अपने को, तो आप अपने नीड के अकॉर्डिंग चूज कर सकते हैं। लेकिन इस सेकंड बेस वेरिएंट में इतने ज़बरदस्त फीचर्स दे दिए अपने को। फेस लिफ्ट nexon में जो लुक्स है ना वो तो अपग्रेड हुए हैं, साथ में जो फीचर्स है ना यार वो भी बहुत ज़बरदस्त अपग्रेड हो गए। और अपनी Tata Nexon best selling compact SUVs में से एक है और यहाँ पे अपने को सेफ्टी से भी बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना पड़ता। फाइव स्टार की तगड़ी सेफ्टी मिल जाती है ग्लोबल एनकैप क्रैश टेस्ट की, मतलब सेफ वाली फीलिंग आएगी जब भी अपन अंदर बैठ के ड्राइव करेंगे। तो चलिए सारी चीज़ें आज अपन डिटेल में देखने वाले हैं इस कार के बारे में। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहने वाला है, तो आप एंड तक बने रहिए और चैनल में जो फर्स्ट टाइम आए हैं फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर देना ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आप तक नोटिफिकेशन पहुँच जाए। स्टार्ट करेंगे इसकी प्राइसिंग से, उसके बाद वॉक अराउंड देखेंगे, वन बाय वन अपन सारी डिटेल्स देखते हैं। अब प्राइसिंग की अगर बात करें tata nexon Pure वेरिएंट की तो ये अपने को नौ लाख सत्तर हज़ार में एक शोरूम आ जाती है। On Road Price की बात करें तो ये लगभग अपने को दस लाख पंचानवे हज़ार में ऑन रोड आ जाती है। और ये जो प्राइसिंग है Balaghat सिटी Madhya Pradesh की है और इस वक्त अपन है Sunil automotives Tata showroom Balaghat में। तो इनकी सारी जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स है मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी, कॉल करके या विजिट करके आप सारी डिटेल्स ले सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं इसका वॉक अराउंड। सबसे पहले फ्रंट प्रोफाइल देखिए तो रोड प्रेजेंस भी काफ़ी बढ़िया अपने को मिल जाता है tata nexon में। ओवरऑल विड्थ की बात करें तो 1804 mm की ओवरऑल विड्थ मिल जाती है। अब सेंटर में अगर देखें तो टाटा का लोगो मिल जाता है, पियानो ब्लैक में अपने को ग्रिल मिल जाती है और नीचे साइड जो ग्रिल है ना ये भी अब अपग्रेड हो गई है। अब इस साइड अगर अपन आते हैं तो देखिए यहाँ पे एलईडी टर्न सिग्नल्स अपने को दिख रहे हैं, सेम यहाँ पे अपने को एलईडी डीआरएल्स मिल जाते हैं, बाय फंक्शनल ये काम करेंगे। और नीचे साइड अपन आते हैं तो यहाँ पे एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिल जाते हैं। तो यार अब हेलोजन को बिल्कुल बाय बाय हो गया है और यहाँ पे पूरा एलईडी सेटअप अपने को मिल जाता है। फॉग लैम्प्स नहीं मिलते इस वेरिएंट में, कोई बात नहीं, अपन आफ्टर मार्केट लगवा सकते हैं। अब फ्रंट प्रोफाइल से देखें तो देखिए ऐसे कुछ लुक्स अपने को मिल जाते हैं tata nexon के प्योर वेरिएंट के। अब इसके अगर साइड प्रोफाइल में अपन जैसे ही जाते हैं तो देखिए कॉम्पैक्ट एसयूवी है और यहाँ पे फीचर्स आप देख रहे होंगे यार, पहले जो nexon में अपने को मिलते थे ना वहाँ से फीचर्स भी अपग्रेड हो गए। क्लैडिंग भी काफ़ी बढ़िया मिल जाती है, ग्राउंड क्लियरेंस भी काफ़ी बढ़िया मिल जाता है अपने को tata nexon में। दो सौ आठ एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस यहाँ मिल जाता है, काफ़ी ज़्यादा कैपेबल बनाता है अपनी nexon को। अब व्हील्स की अगर बात करें तो यहाँ पे स्टील रिम्स मिलते हैं, लेकिन ऊपर से व्हील कवर्स अपने को कंपनी प्रोवाइड कर दी है। अब व्हील्स के अगर सेक्शन की बात करें तो one ninety five sixty R sixteen 16 इंच के यहाँ पे अपने को व्हील्स मिल रहे हैं, फ्रंट में अपने को डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं और रियर में मिल जाते हैं ड्रम ब्रेक। तो ये इसके ब्रेकिंग का सेटअप है। अब ORVM की अगर बात करें तो देखिए पियानो ब्लैक में मिल रहा है, हैरियर वाले अपने को यहाँ पे ORVM मिल रहे हैं, तो ज़बरदस्त है। और साथ में टर्न सिग्नल से इंटीग्रेट किए हुए हैं और ये जो ORVM है ना इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल है। अब साइड में देखिए मैं जैसे ही आगे बढ़ता हूँ तो ऊपर अपने को रूफ रेल्स भी दिख रहे हैं। बी पिलर पूरा ब्लैकड आउट किया है, ए पिलर भी पूरा ब्लैकड आउट अपने को मिल जाता है। ग्लास एरिया भी बहुत बढ़िया है अपने को मिल जाता है। अब देखिए डोर हैंडल्स अपने को मैट फिनिश में मिल जाते हैं। अब साइड प्रोफाइल से देखें तो देखिए ऐसे कुछ लुक्स अपने को मिल जाते हैं tata nexon के फेसलिफ्ट प्योर वेरिएंट के। अब डायमेंशंस की अगर बात करें तो अंडर फोर मीटर है अपनी tata nexon, उनचालीस सौ पंचानवे एम एम यहाँ पे लेंथ मिल जाती है। विड्थ मैंने आपको बता दी। व्हील बेस की बात करें तो चौबीस सौ अंठानवे एम एम का ज़बरदस्त व्हील बेस मिल जाता है। अंदर का जो स्पेस है वो भी काफ़ी बढ़िया मिलता है और वो भी अपन अंदर जाके चेक करने वाले हैं। तो ये हो गया ग्राउंड क्लियरेंस मैंने आपको बता ही दिया। तो साइड प्रोफाइल से सारी चीज़ें कंप्लीट होती है। अब चलते हैं इसके रियर प्रोफाइल में। तो यहाँ पे देखिए बैज भी अपने को मिल जाता है फिफ्टी लैक्स कार का। अब टॉप साइड में आपकी नज़र घूम रही होगी तो आपको शार्क फिन एंटीना भी यहाँ पे दिख रहा है। मतलब यार शार्क फिन एंटीना जैसे फीचर अपने को सेकंड बेस वेरिएंट में दे रही है कंपनी, बहुत बढ़िया है। अब देखिए इंटीग्रेटेड स्पॉइलर यहाँ पे मिल जाता है, सेंटर में टाटा का लोगो मिल जाता है, कनेक्टेड पूरे टेल लैम्प्स मिल जाते हैं, लेकिन यहाँ पे इल्यूमिनेशन नहीं मिलता। अब यहाँ पे सेंटर में अपने को nexon की बैजिंग मिल जाती है। अब टेल लैम्प्स की अगर बात करें तो कनेक्टेड अपने को दिया है, लेकिन ये वाला पार्ट अपने को इल्यूमिनेट मिलेगा। और ये ब्रेक लैम्प्स मिल रहे हैं जो कि एलईडी है। टर्न सिग्नल्स मिल जाते हैं, ये भी एलईडी है, मतलब पूरा एलईडी सेटअप अब tata nexon में अपने को मिल जाता है। अब यहाँ पे ऊपर वाले वेरिएंट्स में अपने को फ्लोटिंग स्टाइल में मिल जाता है। नीचे दो रिफ्लेक्टर्स अपने को दिख रहे हैं और रिवर्स पार्किंग लैंप अपने को सिंगल साइड मिल जाता है और दूसरे साइड वो डमी किया हुआ है। नीचे अपने को दो रिवर्स पार्किंग सेंसर्स दिख रहे हैं, कैमरा यहाँ पे अपने को नहीं मिलता। तो रियर प्रोफाइल से देखें तो देखिए ऐसे कुछ लुक्स अपने को मिल जाते हैं tata nexon के प्योर वेरिएंट में। अब रियर प्रोफाइल में सारी चीज़ें कंप्लीट होती है। अब देखिए यहाँ पे अपने को रिक्वेस्ट सेंसर नहीं मिलता है, तो इसको ओपन करने के लिए या तो अपने को डैशबोर्ड में बटन दिया हुआ है या फिर इसकी जो चाबी है ना उस पर अपने को एक बटन है जिससे अपन उसे ओपन कर सकते हैं। तो चाबी अपन पहले देख लेते हैं। तो देखिए ऐसी कोई चाबी मिल जाती है, एक फ्लिप की मिलती है और दूसरी नॉर्मल की। यहाँ पे फंक्शंस की बात करें तो लॉक, अनलॉक और फॉलो मी हेडलैम्प फ्लिप की मिलती है। और देखिए यहाँ पे जो फॉलो मी हेडलैम्प वाला बटन है इसको मैं जैसे क्लिक करके रखता हूँ तो बूट स्पेस ओपन हो जाएगा एक हॉर्न के साथ में। तो देखिए यहाँ पे इस वेरिएंट में अपने को रिक्वेस्ट सेंसर नहीं मिलता, दो मिल जाती है लाइट्स और अंदर जो बूट स्पेस मिलता है ना यार वो भी काफ़ी बढ़िया मिल जाता है। तीन सौ बयासी लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है, पहले से इम्प्रूव हो गया है। और देखिए यहाँ पे दो हुक्स दिख रहे हैं और इस साइड दो हुक, मतलब यहाँ पे चार हुक्स मिल जाते हैं तीन के जी के लोड कैरिंग कैपेसिटी के साथ में। एक यहाँ पे ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट भी दिख रहा है। बूट स्पेस बहुत बढ़िया यहाँ पे अपने को मिल जाता है। टायर मोबिलिटी किट को टाटा बाय बाय कर दिया है टाटा ने, तो ये अपने को नहीं मिलती अब। अब देखिए इसके नीचे अपने को सिक्सटीन इंच का नॉर्मल स्टील रिम मिल जाता है। तो इतना कुछ मिल जाता है यहाँ पे बूट स्पेस में और ऊपर मिल जाती है अपने को क्लैडिंग। यहाँ से इसको कर देते हैं बंद। तो रियर प्रोफाइल कंप्लीट होती है। अब साइड प्रोफाइल में अपन जैसे ही आते हैं तो यहाँ पे अपने को फ्यूल फिलर कैप मिल जाता है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो 44 लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है। माइलेज की बात करें तो टर्बो इंजन है यहाँ पे, फिर भी अपने को 17 टू 18 kmpl का डिसेंट माइलेज nexon निकाल देती है पेट्रोल इंजन के साथ में। इससे ज़्यादा का भी माइलेज इसके ओनर्स क्लेम करते हैं, वो तो यार ड्राइविंग हैबिट में बिल्कुल डिपेंड करता है। तो मुझे लगता है अब एक्सटीरियर की सारी चीज़ें अपन ने देख ली है, तो अब चलते हैं इंटीरियर में और देखते हैं वहाँ पे अपने को क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं। यार एक्सटीरियर में तो बड़े ज़बरदस्त अपग्रेड्स मिल जाते हैं इस वेरिएंट में। अब इंटीरियर में अगर देखें तो यार डोर्स बड़े हैवी अपने को मिल जाते हैं, बिल्ड क्वालिटी भी समझ में आती है यार, स्ट्रक्चर बहुत ज़बरदस्त यहाँ मिल जाता है। डोर पैनल की बात करें तो डुअल टोन में अपने को मिल जाता है, चारों पावर विंडो के बटन मिल जाते हैं, नीचे बॉटल होल्डर और डेडिकेटेड अम्ब्रेला होल्डर यहाँ मिल जाता है। स्पीकर्स की बात करें तो यहाँ पे अपने को चार स्पीकर का सेटअप मिल जाता है, वो आरवीएम को एडजस्ट करने के लिए बटन यहाँ मिल जाता है। अब सीट्स की बात करें तो यहाँ पे अपने को फैब्रिक अपहोल्स्ट्री मिलती है, लेकिन पहले से कुशन और कंफर्ट बहुत बढ़िया हो गया है। हाइट एडजस्टमेंट का ऑप्शन यहाँ अपने को नहीं मिलता, एडजस्टेबल हेडरेस्ट अपने को मिल जाते हैं। अब चलते हैं अंदर और देखते हैं अंदर क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं। तो चाबी को अपन सबसे पहले लगा देते हैं यहाँ पे, तो ये लगाई मैंने चाबी। अब चलते हैं अंदर, टीटी को अपन बंद कर देते हैं। अब सीट को भी कर लेते हैं थोड़ा पीछे, जिससे सारा व्यू एकदम क्लियर हो जाएगा। तो एक बार जो डैशबोर्ड के लुक्स है वो देखिए, लग रहा है कहीं से सेकंड बेस वेरिएंट? भाई बिल्कुल नहीं लग रहा है। तो नहीं लग रहा है ना, वन बाय वन आपको फीचर्स में बताऊंगा, आपको बहुत मजा आने वाला है। तो वीडियो काफी ज्यादा इन्फॉर्मेटिव रहने वाला है। और जो नए भाई लोग जुड़े हैं ना, फटाफट से Subscribe बटन प्रेस कर दो, बिल्कुल फ्री है आपके लिए, तो Subscribe बटन को आप प्रेस कर दो। अब स्टार्ट करते हैं इसके स्टीयरिंग व्हील से। तो डी कट शेप में अपने को स्टीयरिंग व्हील मिल जाता है। अब टू स्पोक अपने को स्टीयरिंग व्हील मिल जाता है। अब स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स भी यहाँ दिख रहे हैं, इल्यूमिनेशन अभी नहीं दिख रहा, वो मैं आपको दिखाता हूँ। अब देखिए लेफ्ट साइड में, चलो मैं ऑन ही कर देता हूँ इसे, तो ये देखिए, तो ऐसा कुछ वेलकम करता है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, और यहाँ पे टाटा का लोगो भी आ गया। अब देखिए स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स भी यहाँ दिख रहे हैं। तो लेफ्ट साइड में मल्टीमीडिया के और यहाँ पे अपने कॉलिंग के फंक्शन मिल जाते हैं, और इस साइड अगर देखें तो अपने जो क्लस्टर है ना उसके कंट्रोल्स मिल जाते हैं। अब इस साइड अगर देखें तो अपने को वाइपर के कंट्रोल्स जो कि ऑटोमेटिक है, और राइट साइड में अगर देखें तो हेडलैम्प्स के कंट्रोल, ये भी ऑटोमेटिक है यार, मतलब दोनों फंक्शन अपने को ऑटोमेटिक मिल रहे हैं, तो है ना ज़बरदस्त। अब इसके एडजस्टमेंट की बात करें तो टिल्ट मिल जाता है, टेलीस्कोपिक ऑप्शन नहीं दिया हुआ है। और अब क्लस्टर की बात करें तो यार बड़ा ज़बरदस्त अब अपग्रेड हो गया है यहाँ पे, क्या बोलते हो आप। लेफ्ट साइड में टैकोमीटर मिल जाता है, सेंटर में एमआईडी, और राइट साइड में अपने को फ्यूल गेज और ऊपर टेम्परेचर गेज मिल जाता है। अब देखिए यहाँ पे क्लॉक अपने को दिख रही है, यहाँ पे अगर देखें तो speedometer, instant fuel economy, doors कौन से ओपन है बड़े बढ़िया तरीके से यहाँ पे दिखा रहा है अपने को। यहाँ पे ओडोमीटर और यहाँ रेंज दिखा रहा है। अब देखिए क्लस्टर में अगर अपने को चेंज करना है तो इसको अपन स्क्रॉल करते हैं तो ट्रिप बी, ट्रिप पे यार माइलेज देखो आप तो ज़बरदस्त माइलेज परफॉर्म किया। ए आर आई क्लेम्ड इसमें 17 टू 18 बोलता है और 29.9 का माइलेज परफॉर्म करी है अपनी पेट्रोल nexon ने, है ना ज़बरदस्त। बहुत बढ़िया यहाँ पे अपने को माइलेज भी मिलने वाला है। तो चलिए इतने कुछ फीचर्स यहाँ मिल जाते हैं। अब सेंटर कंसोल की बात करें, डैशबोर्ड की बात करें तो फ्लोटिंग स्टाइल में यहाँ पे अपने को इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल रहा है। भाई सेकंड बेस वेरिएंट है, दोबारा मैं याद दिला रहा हूँ, बड़े तगड़े फीचर्स यहाँ मिल रहे हैं। एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले कनेक्टिविटी मिल जाती है। और ये है हरमन पावर्ड, मतलब जो आउटपुट इससे आने वाला है ना वो भी बहुत तगड़ा अपने को मिलने वाला है। नीचे एसी वेंट्स मिल जाते हैं, डुअल टोन में अपने को यहाँ पे डैशबोर्ड मिल जाता है, यहाँ पे ग्रेनी फॉर्म मिल रहा है। और ये देखिए, ये बिल्कुल यार बिल्कुल सिरामिक या फिर उस टाइप का फील दे रहा है आपको, बड़ा ज़बरदस्त है प्लास्टिक लेकिन फील बहुत बढ़िया आ रहा है। नीचे साइड अपने को एसी कंट्रोल्स मिल जाते हैं, पूरा टच पैनल यहाँ पे मिल जाता है। और उसके नीचे अपन आते हैं तो यहाँ पे 12 वोल्ट का पावर सॉकेट, यूएसबी कनेक्टिविटी यहाँ मिल रही है और 6 स्पीड का यहाँ पे मैनुअल गियर बॉक्स मिल जाता है। रिवर्स गियर एंगेज करने के लिए ऐसे पुल करके ऐसे एंगेज करना पड़ेगा। कैमरा यहाँ नहीं मिलता लेकिन प्रॉपर इन्फॉर्मेशन आपको दिखाएगा रिवर्स पार्किंग सेंसर्स की। कैमरा लगवा लेंगे यार, कोई बड़ी बात नहीं है। अब यहाँ पे मोड्स भी अपने को मिल रहे हैं, सिटी, इको और स्पोर्ट्स, ये तीन मोड्स मिल जाते हैं। हैंड ब्रेक मिल जाता है, यहाँ पे थोड़ा स्पेस मिल जाता है। और इस साइड अगर देखें तो यहाँ पे ग्लव बॉक्स का जो साइज़ है बड़ा ज़बरदस्त यहाँ मिल जाता है ना। और ऑर्गेनाइजर भी यहाँ मिल रहा है अपने को। अब ऊपर साइड अगर देखें तो यहाँ पे अपने को टिकट होल्डर मिल जाता है, सेंटर में आईआरवीएम मिल जाता है जो डे नाइट एडजस्टमेंट यहाँ अपने को नहीं मिलता है, कैबिन लाइट जो कि एलईडी है, और इस साइड अगर देखें तो वैनिटी मिरर भी मिल जाता है। फीचर्स यार काफ़ी बढ़िया अपने को यहाँ मिल जाते हैं। अब बात कर लेते हैं सेफ्टी फीचर्स की। तो यहाँ पे अपने को 6 एयरबैग का सेटअप किया हुआ है, एबीएस मिल जाता है, ईबीडी मिल जाता है, साथ में अपने को मिल जाती है इसमें तगड़ी सेफ्टी 5 स्टार की, तो है ना ज़बरदस्त। अब यहाँ पे अगर इसके सीट्स की बात करें तो देखिए कंफर्ट काफ़ी बढ़िया यहाँ अपने को मिल जाता है और लॉन्ग ड्राइव में बहुत कंफर्टेबल सीट्स होने वाली है। और मेरी जो हाइट है 5'9 है, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बोनट यहाँ से मेरे को विजिबल है, हाइट एडजस्टमेंट नहीं है फिर भी बोनट मेरे को विजिबल है, तो आप यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो चलिए अब फ्रंट की सारी चीज़ें अपन ने देख ली है, इस साइड हाँ बिल्कुल सारी चीज़ें देख ली है। अब चलते हैं रियर सीट पर और देखते हैं वहाँ पे अपने को क्या क्या चीज़ें देखने को मिलती है और कितना कंफर्ट मिल जाता है। तो सीट को अपन कर लेते हैं एडजस्ट, तो ये हो गई एडजस्ट। अब चलते हैं अपन रियर सीट में। डोर पैनल की बात करें तो पावर विंडो का बटन यहाँ दिख रहा है, नीचे बॉटल होल्डर और स्पीकर का ग्रिल मिल जाता है। अब रियर सीट्स की बात करें तो रियर सीट्स मेरी फेवरेट है, बैठ के अपन देखते हैं और एडजस्टेबल अपने को हेडरेस्ट मिल रहे हैं यार, बहुत बढ़िया अपग्रेड है ये। तो यहाँ पे अपन बैठ जाते हैं और बैठते ही सबसे पहली बात जो मैं हमेशा बोलता हूँ tata nexon में, बहुत कंफर्टेबल सीट्स है इसकी रियर की। अब देखिए अंडर थाई सपोर्ट कितना बढ़िया मिल रहा है और यहाँ पे लेग रूम आप देख सकते हैं, काफ़ी बढ़िया मुझे लेग रूम मिल रहा है, बहुत बढ़िया सोफे वाली फीलिंग आपको इस सीट्स में आ जाती है। 3 पैसेंजर यहाँ इजीली बैठ जाएंगे, कोई इशू नहीं है। रियर एसी वेंट्स भी यहाँ अपने को मिल जाते हैं, माइनर सा हम्प अपने को यहाँ पे नीचे साइड मिल जाता है, तो वो आप कंसिडर करना।
अब कैबिन लैंप अपने को फ्रंट में ही मिलता है, आप देख सकते हैं यहाँ पे सेकेंडरी कैबिन लैंप अपने को नहीं मिलता। इस साइड एक हुक दिख रहा है और एक इस साइड, मतलब दोनों साइड हुक्स मिल जाते हैं और एडजस्टेबल अपने सीट बेल्ट भी मिल जाते हैं। तो है ना ज़बरदस्त फीचर्स। तो मुझे लगता है अब रियर सीट की सारी चीज़ें अपन ने देख ली है। रियर सीट में कंफर्ट यार बहुत बढ़िया मिल जाता है और रिक्लाइन एंगल और ओवरऑल जो कुशन है ना सीट का बहुत बढ़िया मिल जाता है। अब इंजन बे की तरफ चलते हैं और देखते हैं वहाँ पे अपने को क्या क्या चीज़ें देखने को मिलती है। तो उसको ओपन करने के लिए ये देखिए, इसको अपन जैसे पुल करेंगे तो इंजन बे ओपन हो जाएगा। तो ये है tata nexon का 1.2 लीटर का 3 cylinder turbo charge petrol engine. Power की बात करें तो लगभग इसमें 118 bhp का पावर मिल जाता है, साथ में 170 Nm का टॉर्क। तो पावर और परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया यहाँ अपने को मिलने वाली है। साथ में माइलेज भी मैंने आपको दिखाया यार, इतना तगड़ा माइलेज यहाँ पे अपने को मिल जाता है, टर्बो इंजन है फिर भी, और 3 सिलेंडर है तो अपने को एक्स्ट्रा इंसुलेशन मिल जाता है एनवीएच लेवल कंट्रोल करने के लिए। ABS EBD की यहाँ पे अपने को यूनिट मिल जाती है। पावर बहुत बढ़िया यहाँ पे अपने को मिलने वाली है। साथ में अगर माइलेज का कॉम्बिनेशन आ जाए ना तो वो तो बहुत ज़बरदस्त कॉम्बिनेशन हो जाता है। था अपने पास tata nexon का प्योर वेरिएंट। फीचर्स यार कितने बढ़िया अपग्रेड हो गए, मतलब बहुत प्रीमियम फीचर्स यहाँ अब अपने को देखने को मिल जाते हैं। सेकंड बेस वेरिएंट है, दोबारा मैं आपको बता रहा हूँ, लेकिन फीचर्स काफ़ी बढ़िया अपग्रेड यहाँ पे अपने को मिल जाते हैं। तो चलिए, मुझे लगता है सारे जो डाउट्स थे आपके क्लियर हो गए होंगे। अब कुछ रह गया होगा तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, उसका जो आंसर है मैं जल्दी से जल्दी देने की कोशिश करूँगा। तो चलिए इसकी जो प्राइसिंग है वो मैं आपको एक और बार बता देता हूँ। एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो ये 9,70,000 में आ जाती है। On Road Price की बात करें तो ये लगभग अपने को 10,95,000 में ऑन रोड आ जाती है। और ये जो प्राइसिंग है Balaghat सिटी Madhya Pradesh की है। कॉन्टैक्ट डिटेल्स मैंने दे दी है, आप कॉल करके बाकी ऑफर्स और डिटेल्स सारी ले सकते हैं। तो चलिए वीडियो में इतना ही रखते हैं। कैसी लगी कार प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो, कार अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को। Thank you so much. जय हिंद।